MPK ग्रह मिंत्री Dr.Narota Mishra ने राहूल गांधी के मंदिर जाने को लेकर तंजकस्त हुए कहा कि ये लोग चुनावी हिंदू है जहां चुनाव होते हैं वहां ये मंदिरों में जाते हैं नौता मिश्या ने बताया कि प्रधान मंत्री के ग्रह मंत्रियों की बैट हैक में वन नेशन वन ड्रेस के साथ परेटन पुलिस बनाने की बात हुई है जिसको लागू किया जाएगा उन्होंने कहा मध्य प्रदेश से ड्रक्स माफियाओं का सफाय किया जाएगा इस दोरान उन्होंने पूर्व सीम कमलनाथ और दिगविजे सिंग पर भी निशाना साथा ग्रह मंत्री डॉक्टर नौता मिश्या ने कहा प्रधान मंति नरेंद मोदी की परिकल्पना को साकार करने की दिशा में मध्य प्रदेश सरकार प्रेटन पुलिस बनाएगी प्रदेश में ऐस पुलिस ब्यश्ता करने का सुझा दिया था नौता मिश्या ने प्रधान मंति के साथ हुई बैठक के मुख्य बिंदू को ले कर बताया कि आगामी सोंबार को बैठक आजित कर प्रदेटन पुलिस एक देश एक वर्दी और मल्टी युक्त थाने और पुलिस कौर्टर को ल इस तरह से अनेक कंसेप्टों में एक कंसेप्ट हमारे वन ड्रेस वन नेशन वाला भी पुलिस का रखा है और हम लगबक सभी ग्रह मंत्रियों की उस पर सहमती थी परेटन पुलिस बनाने के लिए भी उन्होंने कहा कि वो लोग जो अनेक भासाएं जानते होंगे या अपन देश के अलावा अन्य देश की बासा जानते होंगे ऐसे लोगों का कंपल्सेशन करके भरती की जाना चाहिए इसी तरह से हमारे पुलिस के जवानों के लिए क्वाटर जहां जहां सेरों में प्राइम लोकेशन पर थाने की भूमी है उसको मल्टी करके नीचे थाना हो और उपर उनके क्वाटर हो इस तरह का करना चाहिए और इसके लिए मध्यपदिस सरकार अब पहल करने जा रही है परेटन पुलिस के लिए भी नौता मिश्या ने पूर्व सियम कमलनाथ के गुजराच चुनाओ जाने को लेकर कहा कि जहां जहां कमलनाथ गए हैं वहां क्या हर कमलनाथ गुजराच न जाएं नouse मिश्या ने कहा कमलनाथ ने दिगविजै सिंग को चुनाओ नहीं लड़ने दिया वहीं दिगविजै सिंग कमेटी में कमलनाथ को नहीं आँने दिया है इनके यहां ग्रह गरह चलता रहेगा राहुल गांधी पर उन्होंने निशाना सा लें आप कमलनाजी जैसे गई थे और उन प्रदेसों के इतिहास में जो कांग्रेस का हस्र हुआ था वही गुजरात में होने वाला है तो मेरी तो प्रास्थना है कि यह अकारण को कलंक न ले न जाए उनकी वो जाने पर मुझे तो लगता है कि कमलनाजी ने आदरनी दिख्व अब रुकने वाला नहीं है कांग्रेस के अंदर ग्रहकल है हम पहले कह चुके के यह चुनावी हिंदू है और जहां जहां चुनाव होगा वहां यह मंदिर जाएंगे अभी पूरी आत्रा में कहीं मंतग गए कि मीनाक्षी पुरम जैसे मंदिर रामे सुरम के मंदिर और बाबा साब की याद आएगी अब वो समझते हैं कि पबले की सब चीज़ें समझती नहीं है गुड़ा बदमाश को लेकर नरुत्ता मिश्रा ने कहा गुड़ा का कोई गैंग नहीं है गुड़ा डाकू नहीं वो बदमाश है गुड़ा के लिए इतना बड़ा गढधक हो द रातना है विदिशा में सरकारी स्कूल के बच्चों की मदरसों में एडमिशन लेने की घटना से नरुत्ता मिश्रा ने इंकार कर दिया और कोई गैंग भी मुवमेंट में नहीं लेता है वो कभी मोटर साइकल से कभी वाहन से और कभी वैसे आके बदमासिया करता है उस पर करने की इजाज़त है नहीं दरसल ये विवाद बन विभाग की अभी ताजा जो आया है वो वन विभाग की जमीन का मामला है और वो आरोप लगाती है कि वो गुड़ा की धौस में जोता है जबकि दोनों ही पक्ष वन विभाग की जगे को जोते हुए है मैंने इसकी पूर राम सेतु मूवी की तारीफ करते हुए कहा कि इस फिल्म को देखना चाहिए इसमें राम सेतु को वैग्यानिक तरीके से बताया गया है आगे आने वाली पीड़ी को भी समझ में आना चाहिए वह उन्होंने खंडवा की घटना को लेकर पुलिस को जाच के निरदेश दिये है मिश्रा ने कहा मौलवी अब्दुल ने इस तरह की घटना और किसी के साथ तो नहीं की है इसकी जाच की जारी है हम सब को वो फिल्म इसलिए भी देखनी चाहिए कि हमारी आस्था के केंद्र है राम आराद है और उनके बाले में बैग्यानिक तरीके से और आस्था के साम जिन लोगों ने राम शेतु को कालपनिक बता दिया था मानव निर्मित बताया ही नहीं था उसकी समय सीमा को ही गलत बता दिया था इसमें बैग्यानिक तरीके से भी और धार्मिक तरीके से भी जिस तरह से फिल्मांकन किया गया है हम सब को देखना चाहिए आप देख रहे हैं दखल न्यूज